हम लोगा जो आज यहां पे पूरा पॉलिटिशन्स लोग बैठा हुआ है एक पॉलिटिकल विल जाहिए हम लोगो पॉलिटिकल विल अगर हम लोग नहीं दिखाएगा तो यह स्टेट बेक्गेर मारने में टाइम नहीं लगेगा भई अब लोग देख सकता है अकल बॉर्सम जो आभी निउस पेपर में भी जो मीडिया में भी आ रहा है वेरी अन्फॉर्जनेट और ना चले प्रिदेश पॉब्लिक सर्विस कोमेशन में जो आभी अहालत हुआ है मैं तो सुनके काफी ताजब भी हो गया वस वेरी शॉंट कि इस प्रकार का कैसे कोई यह हिम्मत कर सकता है अभी का जो हमारा जो गौर्मेंट है वी आर डिलिंग विद आयरन हैं करुप्शन को तो हम लोग बस मतलब हम लोग माहत ने करेंगे स्टाफ सेलेक्शन बोड गौर्ड जो हम दोने गटन किया शुरुबात में वहां गरबर होआ वहां का पूरा सिस्टेम को हम दोने पूरा ठीक करके आभी स्टाफ सेलेक्शन बोड जो है बहूत अच्छा से फंक्शन हो रहा है को भी बहुत रिफॉर्म किया यूपीसी पैटर्न भी डाला वहां पे एक्जामनेशन का पैटर्न भी यूपीसी लेवल तब भी लेके आया मगर अनफॉर्चने जिस प्रकार से इस बार का एक्जाम में जो अभी उबर के जो आया मैंने पॉब्लिक को आश्वसन दिया कि हम नहीं इन्वेस्टिकेशन अभी पुलिस अच्छे तरह से कर रहा है और इसका बाद एसाइसी भी उसका इन्वेस्टिकेशन कर देगा और साथ साथ एक कॉमिटी भी हमने गठन किया पॉर्सों जो केविनेट हुआ है प्रिंसिपल सेकेटरी लेवल ऑफिसर साथ में हम लोग एप्रोश करेंगे एक मिलाकीस प्रकार से इसको फिर और भी इस्टेंदिंग करना है तो इस तरह का जो करप्ट माइंडसेट खास करके स्टाफ सेलेक्शन बोर्ड और पब्लिक सर्विस कमिशन में अगर होता है हम लोग बिल्कुल टोलेट नहीं करेंगे यह हमार बविश्य के साथ खिलवार हो रहा है आज जो बच्छा लोग बिचरा स्कूल कोलेजेस युनिवर्सिटिस में जो परके आया है सुब लोग चाहता है कि मैं भी एक्जाम में देके गोर्मेंट सर्विस करूंगा उनका लाइफ के साथ खिलवार करना अपना और नाचल प्र झाल प्रण बच्छा लोग टो चाहता है